गुट मॉर्निंग तो आल अफ यू आज मैं आपके लिए नया टॉपिक लाई हूं मैट्रिस का कुन सा है रैंक कि हम मैट्रिक्स में रैंक अगर रैंक के ऊपर कोई कोशन आ जाता है तो हम इसे कैसे करेंगे तो सबसे बहुत इसके डेफिनिशन पता होने चाहिए ना तो उस से स hm regulation है ना नॉन सिंग्लर सबमैक्रिक्स होना चाहिए वो सिंग्लर नहीं चाहिए अगर वह सिंग्लर आइज तो इसके hani लिए स्टक करेंगे तब तक करेंगे जब इस वाले किसमें multiply करते हैं और minus इसकी इसमें तो 1 into 1, minus 1 into 1, तो कितना आ गया, यह हमारा आ गया, 0, इसका मतलब order 2 में हमारा singular आ रहे है value, अना, value क्या आ रही है, singular आ रही है, तो इसका मतलब इसकी rank 2 नहीं हो गई, अब हम क्या लेंगे, इसका minor लेंगे, minor order 1, अब order 1 में तो सारी आ जाएंगी, यह आ जाएगा, इसका 1 का determinant, इसका अलग से निकाल लेंगे, 1 का, यह सारी non-0 होंगी है, ना, सारी क्या होंगी, non-0 होंगी, तो इसकी rank कितनी होगी है हमारी, rank हो जाएगी 1, क्योंकि order 2 है, जब order 2 में हमारी value जरू हा गया, तो इसकी rank 2 तो होगी नहीं, जब rank 2 नहीं है, तो rank 1 तो होगी होगी, हाना, जैसे अब 3 order की ले लेते हैं, उससे ज्यादा clear समझ में आएगा, जैसे order 3 की लेली हमने, यह 3 order का है, इसको हम वैसे भी equivalent form से कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको दूसरे method से बता रही हूं पहले, पहले हमने इसका determinant निकाला, determinant कहाता है, पहला वाला 1 ऐसी, यह खतम, यह खतम है न, यह खतम हो जागा, यह खतम हो जागा, इसकी इसमें multiply, 2 तीया 6, फिर minus होता है, और इसमें भी minus है, तो minus minus plus हो जाएगा, 3 दूनी 6, फिर formula में होता है minus का, फिर उपर का लेंगे 2, उपर की, जो brackets से इधर value है उपर की values लिखे जाएगी, पहले plus में, दूसरा minus में, फिर plus में, फिर इसमें 2 लिया, तो यह वाला column और यह वाली row खतम, इसकी multiply, इसमें करेंगे तो minus के 3, और उसमें minus है, तो minus minus plus हो जाएगा, और 3 आजाएगा, उसके बाद फिर लेंगे plus 3, plus 3 लेंगे तो क्या हो यह भी खतम, और यह भी खतम, तो determinant A की value क्या आगी है, हमारी 0, इसका मतलब, यह singular value आई है, तो इसका order, rank इसकी 3 तो होगी नहीं, अब हम निकालेंगे, इसका minor निकालेंगे किसका, order 2 का, अब order 2 में कौन-कौन से आएगे देखो, यह बन जाएगी, matrix, एक यह बन जाएगी, एक यह बन जाएगी, और एक यह बन जाएगी, निकालेंगे, पहला है 1, 2, 1, 2, 1, 2, एक तो इसका determinant होगी है, दूसरी कौन से होगी, 2, 3, 2, 3, है न, 2, 3, फिर 1, 2, minus 1, minus 2, 1, 2, minus 1, minus 2, फिर आजाएगा, 2, 3, minus 2, minus 3, देखी, यह 2 में से 2 गया, यह भी 0 हो रहा है, यह भी 0 ह तो इसका मतलब इसका order, 2 की सारी values की आरे है, 0 आरी है, तो इसके rank 2 भी नहीं होगी, अब लेंगे rank, अब कों सा minor लेंगे इसका, minor लेंगे order, 1, अब order 1 में तो इसारी आजाएगे न, order 1 भी आजाएगा, order 2 भी आजाएगा, यह सोरी, determinant 1 भी आ जाएगा, determinant 2, determinant 3, यह सारे आ जाएगे, non-0 यह आएगे, तो इसके rank कितनी हो जाएगी, इसकी rank हो जाएगी हमारी 1, कितनी rank आएगी इसकी 1, और अगर आप इसे वैसे भी करना चाहें दूसरे method से, तो यह देख लीजे, second method से न, जैसे second method से करेंगे तो क्या जैसे 1, 2, 3, 1, 2, 3, minus 1, minus 2, minus 3 दिया हो है, तो हम इसमें क्या करेंगे, देखिए, जो हमारी R3, यह R1 है, यह R2 है, यह R3 है, रो है न, तो जब R3 रो में क्या कर देंगे, R3 रो को लिज़ते हैं, R3 plus R2, इसमें से R2 प्लस कर देंगे, तो देखें क्या आता है, 1, 2, 3 ऐसी 3 ऐसी आ गया, इसमें इसको plus करा तो 0 हो जाएगा यह, minus 1 ने से 1 गया 0 minus 2 में से 2 गया 0 यह भी 0 हो गया न, यह आ गया उसके बाद, जब हम अगली form निकालेंगे अब क्या लिसकते हैं अब R2 में से R1 माइनस कर सकते हैं R2 माइनस R1 यह हम R2 को लिसकते हैं तो पहली 1, 2, 3 आगी और यह value भी हमारी क्या होगी, 0 हो गई और पहले बाद, यह भी 0 थी, तो इसकी rank कितनी आगी इसकी rank आगी हमारी 1, और यही मैंने आपको बताया था इसमें न, लिजिए आप इसके एक बाद screenshot ले लिजिए उसके बाद next है कि rank of a null matrix rank of a null matrix जो null matrix होती है, उसके rank क्या होती है always 0 होती है, क्या होती है, always 0 होती है फिर है echelon form of any matrix किसी भी matrix को echelon form में हम कैसे solve करेंगे मतलब rank कैसे निकालेंगे same वो है जो मैंने भी पहले बताया था देखे, यह R1 है, यह R2 है यह R3 है, यह 4 kolom है और इसमें 3 row हैं और 4 kolom है अब यह देखे, किस चीस से 0 बन सकता है जाद से जाद से 0 बनाने हैं तो अगर हम उपर दिया है 1, 2, minus 1 अगर इसमें 2 की multiply करेंगे तो नीचे वाला ट्रम मिल रहा है तो हम R3 को कैसे लिस सकते हैं R3 plus 2, 3, 1, 4 0, 1, 2, minus 1 क्योंकि हमें R3 को change करना है तो R1, R2 ऐसे लिख देंगे अब देखिए पहली तो 0 की 0 ही होजएगे, यहां भी 0, यहां भी 0 है दूसरे वाल में मैंने बोला था कि 2 R2 में 2 की multiply करी और इसमें plus कर दिया तो 0 हो जाएगा इसमें 2 की multiply करेंगे, 4 हो जाएगा, यह भी 0 हो जाएगा और यह भी 0 हो गया ठीक है? आगे तो यह solve वाई नहीं सकता तो कितने कितने इसमें आगे? R1 है R2 है और R3 हमारा 0 हो गया तो इसका rank कितनी हो जाएगी? rank कितनी हो जाएगी? इतनी number of non-zero's होते हैं तो हमारी क्या हो जाएगी? number of non-zero rows number of non-zero's number of non-zero rows in A जितनी भी इस matrix में non-zero's row है वो हमारी rank हो जाएगी तो row A rank कितनी हो गी है हमारी? 2 number of non-zero rows है तो यह हमारी rank 2 होगी अब कुछ properties हैं इसकी rank की देखिए कोई matrix दी हो है हमें A M cross N matrix then rank A अगर rank A निकालना है तो हमेशा less than way equal होगी minimum M N के M यह हो गया M जो row की counting है वो rank जो column के होती है जैसे हमें एक matrix देदी A 1 cross 10 में देदी जिसकी row तो 1 है और order कितनी है? 10 है तो उसकी minimum minimum 110 हो गया अब 110 होने के बाद क्या हो जाएगा? इसकी rank कितने आजएगी? minimum पूछे तो वना जाएगी उसके बाद rank A rank A हमेशा rank A' के बराबर होगी rank AB अगर A B into के निकालनी है तो less than equal minimum rank A comma rank B इन दोनों में जो rank A rank B में जो minimum value होगी वो लिखे जाएगी फिर rank A plus B में क्या लिखेंगे? less than equal rank A plus rank B उसके बाद आजएगा rank mod rank A minus rank B less than equal rank A plus B less than equal rank A plus rank B यह तो पर देख लिए था A plus B के लिए rank यह होती है और अगर इससे इदर का बूछे जाए तो rank A minus rank B determinate फिर है maximum maximum होती है rank A plus rank B minus N comma 0 less than equal rank A b होती है less than equal minimum rank A rank B यह आपको formula याद करना है यह ना इसी बेस पर question आएगे फिर आपको question करना है जोसे कि question दिया हो है देखिए if A 5 into 5 of rank A A की rank कितनी दी होई है? 3 order कितना है इसका? 5 into 5 मतला M B 5 है और N B 5 है मतला square matrix है यह तो A of rank 3 है B की rank इतनी है 2 है then possible rank of A B और rank A plus B निकालनी है तो पहले A B के लिए A B के लिए क्यों फॉर्मला बताया था मैंने? यह वाला ठीक है तो पहले A B के लिए फॉर्मला मैंने यह वाला बताया था यह वाला लिए देते हैं यह वाला है तो क्या जाएगा maximum rank A plus rank B minus N,0 है less than equal rank A भी निकालनी है तो minimum rank A,rank B है ना? तो देखें, maximum rank A, A कितनी है? 3, B कितनी है? 5 A 3 है, B कितनी है? sorry, B कितनी है? 2 B कितनी है? 2 और minus N कितना है? 5 है ना? 5 into 5 और,0 less than equal rank A भी हमें निकालनी है तो क्या जाएगा minimum rank A कितनी थी हमारी? 3 और rank B कितनी है हमारी? 2 ठीक है? तो अब 3 और 2 कितना हो गया? 5 यह कटके 0 हो गया, तो यह कितना आ गया? 0 इन दोनों में maximum लेना था लेकिन यह भी 0 यह भी 0 तो 0 ले लिया अगर यहां 1 होता तो maximum value ले लेते है 1 फिर लेते है rank AB less than equal, इसमें minimum value क्या है? 2 हाना? तो इसकी rank क्या होगी? अगर last में पुछी है कि तो 0 और अगर AB से बड़ी है तो कौनसी है? 2 है 0 और 1 के बीच में हो जाएगी AB की rank हाना? फिर पुछा है rank A प्लस B पार्ट, rank A determinant minus rank B determinant हाना? less than equal rank निकालना है A प्लस B का तो A प्लस B का निकालेंगे तो क्या है का? rank A plus rank B तो A rank A minus rank B कितना हो गया? rank A थी 3 और यह थी 2 हाना? यह था 2 determinant less than equal rank A plus B rank A plus rank B 3 plus 2 तो कितने आगी value है हमारी? यह तो हो जाएगी 1 3 मसे 2 गया 1 और less than equal rank A plus B less than equal 3 और 2 कितना हो गया? 5 तो A plus B की rank की आगी? 1, 2, 5 1, less than equal rank A plus B less than equal 5 तो इस तरह से हमने rank निकाल दी आप इसको screenshot ले रहीजे तो आज हमने क्या पढ़ा? आज हमने rank के बाढ़ा rank कैसे कैसे निकालते हैं? अगर हमें 3 into 3 order किया है तो वह तो हम इस method से निकाल देंगे minor method से order 2 order 3 का दे लेंगे order 2 का order 1 का ना इस step से निकाल देंगे और अगर ज़्यादा दे रख है या तो ज़्यादा के लिए अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक शेयर जरू कीजिए धन्यवाद